देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Vedanta के बारे में। और इसको अगर देखें तो 326 पर ये आज बंद हुआ है। एक परसेंट की गिरावट इसमें हमें देखने को मिली है। तो क्यों ये गिरावट रही, क्या कारण रहा और आगे इसमें क्या हो सकता है, सब जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन वीडियो में बने रहें। और अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। देखिए, एक लाख इक्कीस हज़ार करोड़ की कंपनी है, 326 का करंट प्राइस चल रहा है, 146 की बुक वैल्यू, आर ओ सी बत्तीस दशमलव दो का और आर ओ ई है तीस परसेंट का। अच्छा खासा Dividend है इक्कीस परसेंट से ज़्यादा का और फेस वैल्यू है एक रुपये की। तो बहुत अच्छी कंपनी है ये कंपनी जो है। देखिए Vedanta एक बार को समय था इसका कि इसने चार सौ इकतालीस रुपये तक ये गई थी, अभी सिर्फ तीन सौ तीस, तीन सौ छब्बीस रुपये पे ट्रेड कर रहा है शेयर। इन फ्यूचर फिर से देखिए ये फिर से हमें जाता हुआ दिखाई देगा, तो डरने वाली बात है नहीं इसमें गिरावट में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा भारत पे के 12% क्लब के बारे में। और देखिए ये जो 12% क्लब है इसमें आप पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं मिनिमम हज़ार रुपये से लेकर मैक्सिमम कितने भी, और इस पे आपको 12% का लाभ मिलता है। जो हमें ब्याज दर मिलती है, रिटर्न मिलता है, वो मिलता है 12% का। और मार्केट में 12% का रिटर्न एक अच्छा रिटर्न माना जाता है, तो काफ़ी अच्छा रिटर्न होता है 12% का। इसमें इन्वेस्ट करके आप महीने का दस हज़ार रुपये तक कमा सकते हैं। अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ देखिए इसकी सबसे अच्छी बात जो है, एक तो ये आरबीआई से अप्रूव है, P to P N P F C है ये। और ये जो है अगर आप लोन भी इससे लेना चाहते हैं तो लोन भी देती है। लोन पर भी ये सिर्फ 12% का ही ब्याज लेती है, लेकिन इसको पहले आपने ज्वाइन करना होता है, तभी 12% पर इस पर आपको लोन मिलता है। और देखिए कभी भी आप किसी भी बैंक में जमा करते हैं तो आपको जो ब्याज मिलता है वहाँ चार से तीन से चार परसेंट तक का मिलता है। और अगर हद से ज़्यादा आप एफडी करा लेते हैं तो वहाँ मिलता है आपको सात से आठ परसेंट का, जो कि बहुत ज़्यादा नहीं होता है। लेकिन यहाँ अगर आप कराते हैं, यहाँ आप पैसा जमा करते हैं तो आपको मिलेगा बारह परसेंट का रिटर्न, जो कि बहुत शानदार है। और बैंक से जब आप लोन भी लेना जा, जाते हैं तो पंद्रह से सोलह परसेंट पर आपको लोन मिलता है। उसमें भी बहुत झंझट होता है कि इतने सारे पेपर लगाओ, ये लगाओ, वो लगाओ, लेकिन यहाँ पर जो है कुछ भी नहीं, बस एक बार आपने प्रोफाइल क्रिएट कर दी, इसके आप एक बार मेंबर बन गए तो वहाँ से आपको फिर लोन लेना है तो बारह परसेंट पर मिल जाएगा। और सारी चीज़ डिजिटल होती है, कोई इसमें एक्स्ट्रा कुछ नहीं लगाना पड़ेगा आपको, सारी की सारी चीज़ें डिजिटल हैं। आप इसमें यूपीआई से, गूगल पे, फ़ोन पे, जिससे भी चाहें डिपॉजिट कर सकते हैं और सीधे अकाउंट में आप अपने पैसे इससे ले सकते हैं। वहीं आपका जो डेली का जो भी अर्निंग होती है वो आपकी सीधे अकाउंट में आ जाती है और जो आपका मूल होता है वो इसके अकाउंट में बना रहता है।
तो इसको ज्वाइन करना है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए जो गिरावट हुई है उसका मेन कारण है कि इसकी जो है 27 जनवरी को एक बोर्ड मीटिंग है। कल देखिए 26 जनवरी है, 26 जनवरी हमारा गणतंत्र दिवस है और कल मार्केट ऑफ रहेगा और परसों मार्केट खुलेगा और परसों होनी है इसकी बैठक। और इस मीटिंग में जो है फैसला लिया जाएगा डिविडेंड के रिगार्डिंग, यहाँ बताया गया है। और देखिए अगर डिविडेंड आता है, जिसका कि ज़्यादातर चांसेस हैं कि आएगा, तो इसकी रिकॉर्ड डेट रहने वाली है 4 फरवरी। तो इसमें क्या है कि आज जो मार्केट में गिरावट हुई उसका कारण यही था कि 27 को तो बैठक होने वाली है, इसीलिए बड़े जो प्लेयर्स हैं उन्होंने आज देखिए जो रिटेलर्स हैं उनको डराया है, मार्केट नीचे लेके आए हैं। यहाँ से फिर खरीदारी बनी, 325 तक शेयर आ गया था जो कि इसका सपोर्ट है, अब वहाँ तक ये गिराया। उसके बाद फिर से उन्होंने खरीदारी की, अच्छी क्वांटिटी में उठाया, क्योंकि सबको पता है कि अच्छा डिविडेंड आने वाला है। तो सिर्फ यही कारण था कि आज गिरावट हुई है कंपनी में, नहीं तो शेयर में कोई नेगेटिव न्यूज़ नहीं थी जिस कारण ये गिरे, और मार्केट भी कुछ डाउन था, थोड़ी सी ये कारण भी रहा। और देखिए इस बात को बल मिलता है इससे कि इसकी जो सब्सिडरी है हिंदुस्तान जिंक, इसने अभी तेरह रुपये प्रति शेयर के हिसाब से डिविडेंड घोषित किया है और इसके लिए रिकॉर्ड डेट रखी थी इन्होंने 30 जनवरी, और पंद्रह रुपये पचास पैसे इसने नवंबर में भी दिया था। कुल मिलाकर जो है इसने अभी तक उनचास रुपये और पचास पैसे का डिविडेंड ये भी दे चुकी है अभी तक। कौन सी? हिंदुस्तान जिंक हमारी। तो जो हमारी Vedanta है इसका भी डिविडेंड अब आएगा ही और 100% श्योर है कि ये आएगा। और देखिए ये जो वित्तीय वर्ष चल रहा है फाइनेंशियल ईयर 2023 22-23, इसमें पहले सबसे पहले डिविडेंड इसने दिया था 6 अप्रैल को इकतीस रुपये पचास पैसे का, दूसरा डिविडेंड फिर जुलाई में दिया था उन्नीस रुपये पचास पैसे का, और फिर नवंबर में सत्रह सत्रह नवंबर को इसने दिया सत्रह रुपये पचास पैसे का। तो अभी तक जो है अड़सठ रुपये पचास पैसे का ये डिविडेंड दे चुकी है। अब भी जो है लगभग 20 से 30 रुपये के बीच एक डिविडेंड हमें आता हुआ दिखाई देगा। तो बड़े जो प्लेयर हैं उन्होंने आज मार्केट नीचे गिराया और नीचे से फिर से ख़रीदारी की है, क्योंकि देखिए वो कई करोड़ों रुपया लगाते हैं तो उनसे उन्हें तो अगर एक शेयर पे एक दो रुपये भी बचे तो बहुत अच्छा हो गया और फिर डिविडेंड अलग ही रहा। तो इसलिए रिटेलर्स को उन्होंने बाहर किया, ट्रेड अच्छा किया उन्होंने, नीचे की साइड लेके आए, फिर जैसे ही 25 पे आया 25 से फिर खरीदारी की और देखिए 27 तारीख को ये शेयर फिर से हमें दौड़ता हुआ दिखाई देगा। तो घबराने वाली कोई बात नहीं है इसमें। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।